जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट, लाल किताब एंड वास्तु कंसल्टेंट, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके इस अपने बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण उम्मीद की किरण में, जहां हम आपके समक्ष रोजाना लेकर के हाजिर होते हैं बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारे अनेकों कार्यक्रम इस कार्यक्रम के अंतर्गत हम लेकर के आते हैं। रोज का राशिफल लेकर के आते हैं और रोज का पंचांग लेकर के हाजिर होते हैं। आज फिर से हाजिर हैं आपके सबके समक्ष आज का राशिफल और आज का पंचांग लेकर के। बात करेंगे हमेशा की तरह पहले आप आज के पंचांग की, उसके बाद राशिफल की।
भाग्य दर्पण, उम्मीद की एक किरण।
जान लेते हैं दिनांक 2 नवंबर 2021, दिन मंगलवार, कार्तिक मास, कृष्ण पक्ष, द्वादशी तिथि सुबह ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट तक, तदुपरांत त्रयोदशी तिथि रहेगी। चंद्रमा कन्या राशि में संचार करेंगे। नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक, तदुपरांत हस्त नक्षत्र रहेगा। योग वैद्रति शाम छह बजकर बारह मिनट तक, तदुपरांत विषकुंभ योग रहेगा। राहुकाल का समय रहेगा दोपहर दो बजकर पचास मिनट से शाम चार बजकर बारह मिनट तक और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर चार मिनट से दोपहर एक बजकर सत्ताईस मिनट तक। राहुकाल बेहद ही अशुभ समय होता है, कोई भी नया कार्य शुभ कार्य इस समय पर बिल्कुल नहीं करना है और गुलिक काल बहुत शुभ समय होता है, कोई भी नया शुभ कार्य इस समय पर आप अवश्य कर सकते हैं। ये थी बात आज के पंचांग की। अब बात करेंगे आज के राशिफल की। मेष राशि से लेकर मीन राशि तक कैसा बीतेगा आपका आज का दिन। मेष राशि, आज आप कोई नया कार्यक्रम शुरू कर सकते हैं। धन की आवक होगी जिससे आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होने वाली है। काम के सिलसिले में अपने पूर्व में जो मेहनत आपने की है आज उसका परिणाम मिलता हुआ आपको दिख रहा है, उसके नतीजे आपके सामने होंगे। आज आपके भाग्य की प्रबलता आपको अनेकों जगह पर आगे बढ़ाएगी और खूब सम्मान दिलवाएगी। शादीशुदा लोग अपने गृहस्थ जीवन को खूबसूरत बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी को सभी जगह पर साथ लेकर के जाएं। प्रेम जीवन बिता रहे लोग त्योहार की खरीदारी में अपने प्रिय के साथ जाना पसंद करेंगे और उनके लिए कोई बढ़िया सा गिफ्ट भी लेंगे। मेष राशि वालों को आज की सलाह, इंजीनियरिंग के छात्र अपने प्रोजेक्ट को लेकर आशंकित रहेंगे और अध्यापक भी आपसे नाराज रह सकते हैं, ऐसे में उनका उचित सम्मान करें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला और शुभ अंक रहेगा नौ। वृषभ राशि, तुम्हारा हठ तुम्हारा पतन होगा, हठ नहीं पालनी है, आराम से दृष्टिकोण करें। भले ही चीजें आपके खिलाफ हो रही हो लेकिन आपको फ्लेक्सिबल रहना है, लचीला रहना है जीवन में। दूसरों की राय सुनने और उनको सुनने की अनुमति देने का प्रयास करें, यहां तक कि इसके लिए सकारात्मक रहें। यदि आपके तर्क को कोई खराब बताता है, आपको कोई नेगेटिव दिखाने की कोशिश करता है, तो आपको बहुत शांत रहना है। भले ही आपको कुछ भी महसूस हो रहा हो, वास्तविक दुनिया में जाने के लिए और दुनिया तक पहुंचने के लिए आपको शांत स्वभाव की बहुत आवश्यकता है। वृषभ राशि वालों को आज की सलाह, यदि आपका बड़ा भाई या बहन है तो उनके साथ संबंध अच्छे बनाकर रखें। आपके बीच थोड़ा लड़ाई झगड़े या गलतफहमी की भावनाएं पलट सकती हैं, इसलिए एक दूसरे को समझने का प्रयास करें। शुभ रंग रहेगा गुलाबी और शुभ अंक रहेगा पांच।
मिथुन राशि, आज आप अपने जीवन में कुछ सकारात्मक बदलाव लाने की कोशिश करेंगे। अगर आप अकेले रह रहे हैं तो अपनी सेहत आपके हाथों में है, आज बहुत ध्यान रखना है। आमदनी का मार्ग प्रशस्त होगा। पूर्व में आपने जो भी कार्य किए हैं उसका परिणाम भी आज आपको प्राप्त होगा। दूसरों की बातें सुनना आपके हित में रहेगा। काम भाव पर संयम रखें। अधिक खर्च होने से हाथ तंग रह सकता है। वाणी पर संयम रखेंगे तो बेहतर रहेगा। किसी कारण समय अनुसार खान पान की व्यवस्था नहीं हो पाएगी। मिथुन राशि वालों को आज की सलाह, यदि आप किसी खेल कूद में हैं या सरकारी परीक्षा के लिए फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं तो आज के दिन अपना ध्यान रखें। कोई दुर्घटना हो सकती है, चोट लग सकती है और थोड़ा सा ये दुर्घटना आगे चलकर समस्याएं पैदा करेगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए भूरा और शुभ अंक रहेगा तीन। कर्क राशि, भाग्य और कर्म किसी पर आपका जीवन आगे बढ़ेगा। आप भाग्य में विश्वास करेंगे और खूब मेहनत भी करेंगे, इससे आपको आज सकारात्मक नतीजे मिलेंगे। जीवन साथी हर कदम पर आपके साथ खड़ा नजर आएगा। आज उनके साथ आप कोशिश करें कि कुछ पल जरूर बिताएं और उनसे खुलकर के बात करें, जीवन में बेहतर होगा। प्रेम जीवन बिता रहे लोग अपने प्रिय के मन की स्थिति को जानकर थोड़े दुखी हो सकते हैं, क्योंकि उन्हें किसी बात की चिंता हो सकती है। आसानी से वो शेयर नहीं करेंगे आपसे, उनसे बात करें। परिवार में माता पिता आपको कोई काम की सलाह देंगे और आज आपकी सेहत भी अच्छी रहने वाली है। कर्क राशि वालों को आज की सलाह, आज किसी पड़ोसी से थोड़ा लड़ाई झगड़े या मिसअंडरस्टैंडिंग की संभावना बन सकती है। अपने काम से काम रखें, फालतू बातों पर बहस में ना पड़ें, झगड़ा बढ़ सकता है। शुभ रंग होगा ग्रे और शुभ अंक होगा दो। सिंह राशि, सामाजिक मोर्चे पर बहुत गतिविधि हो रही है तो आप इसका हिस्सा बनने की संभावना रखते हैं। आपके परिवार के सदस्यों को आपका ध्यान आकर्षित करने और शाम को खाने के लिए बाहर ले जाने की आवश्यकता हो सकती है। आपके बिखरे हुए नोट्स जो आपके जीवन का हिस्सा है, आपके बिखरे हुए वो क्षण जो आपके जीवन का हिस्सा है और जो आपका जीवन है, जिनसे आप बहुत कुछ सीखते हैं, आज उसी से आपको प्रेरणा मिलेगी। तो उन क्षणों को संजो करके रखें, उन क्षणों से कुछ नया सीखने का प्रयास करें। सिंह राशि वालों को आज की सलाह, विवाह की प्रतीक्षा कर रहे लोगों के रिश्ते की बात अंतिम दौर में पहुंच सकती है, लेकिन जल्दबाजी में फैसला ना लें, आगे चलकर पछताना भी पड़ सकता है। शुभ रंग होगा मैरून और शुभ अंक होगा सात। कन्या राशि, आज आपकी किस्मत खुलने वाली है। बहुत बड़ा धन लाभ होगा। कारोबार संबंधी कोई योजना यदि आपके मन में चल रही है तो इसे आज पूरा किया जा सकता है। विदेश स्थित जो स्नेहीजन या मित्र हैं उनका शुभ समाचार आपको मिल सकता है। व्यापारियों को कारोबार में धन लाभ होगा। नए आयोजन हाथ में ले सकेंगे। मित्रों तथा सगे संबंधियों का घर आगमन होने से आनंद रहेगा। आध्यात्मिक तथा गूढ़ विद्याओं के अध्ययन में रुचि होगी। कन्या राशि वालों को आज की सलाह, घर में किसी चीज को लेकर तनाव का वातावरण रहेगा। रिश्तेदार आपके बारे में अनुचित बात कर सकते हैं, जिस कारण आपकी छवि को नुकसान पहुंचेगा। फिर भी समझदारी से कार्य अगर आपने नहीं लिया तो बात ज्यादा बिगड़ सकती है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए आसमानी और शुभ अंक रहेगा छह। तुला राशि, जीवन साथी की सेहत का बहुत ध्यान रखना होगा। अच्छा खासा पैसा आज बीमारी पर खर्च हो सकता है।
इलाज पर खर्च हो सकता है। मन में बुद्धिमानी रहेगी और अपने ज्ञान का प्रयोग करके आप बिजनेस को आगे बढ़ाने का कोई नया तरीका निकाल लेंगे। नौकरी पेशा लोग आज जमकर मेहनत करेंगे और अपने भविष्य को मजबूत बनाने की दिशा में प्रयासरत रहेंगे। प्रेम जीवन बिता रहे लोग अपने प्रिय को कुछ बातें बताएंगे और जिसका असर आप दोनों के बीच थोड़ी गर्मा गर्मी में बदल सकता है। विरोधियों पर आज आप भारी पड़ेंगे, सेहत का ध्यान रखें। तुला राशि वालों को आज की सलाह, यदि आपका प्रेमी कुछ दिनों से आपसे नाराज चल रहा है तो आज के दिन स्थिति संभल जाएगी और आप पर कोई शक था या किसी बात को लेकर मतभेद था तो वो नहीं रहेगा। शुभ रंग होगा आपके लिए संतरी और शुभ अंक होगा नौ। वृश्चिक राशि, आपको अपने जीवन की कुछ कठिन चुनौतियों का, कठिन डगर का सामना करने की संभावना आज मुझे व्यक्त कर सकता हूं मैं, यह लग रही है। थोड़ा सा उत्साह आपके अंदर रहेगा, नए अनुभव आप प्राप्त करेंगे, जीवन में अधिक से अधिक सफलताओं के लिए आप तैयार हो जाएंगे। आज किसी समारोह के मुख्य अतिथि भी बन सकते हैं, लेकिन जो कठिन चुनौतियां हैं उनको डट करके मुकाबला करें, सामना करें, उनसे कुछ सीखने का प्रयास करें, बेहतर रहेगा। वृश्चिक राशि वालों को आज की सलाह, सरकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों से विशेष अनुरोध है कि अपने सहपाठियों के संपर्क में रहें, उनके द्वारा कोई ऐसी बात साझा की जाएगी जो भविष्य में आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए हरा और शुभ अंक रहेगा एक। धनु राशि, आज दाम्पत्य जीवन में कहीं ना कहीं मतभेद या रूठना मनाना चलता रहेगा। आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी, मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी। किसी के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करने से पूर्व भली भांति सोच विचार कर लें। बच्चे अपने अपने क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करेंगे, आज आप उन पर गर्व करेंगे। परिवार आपका पूर्ण सहयोग करेगा और परिवार के सदस्यों के मध्य स्नेही वातावरण बना रहेगा। बातचीत में तार्किक और बौद्धिक चर्चा से दूर रहने का प्रयास करें। धनु राशि वालों को आज की सलाह, आज अगर कहीं घूमने जा रहे हैं तो सामान का ध्यान रखें, ड्राइविंग करते समय सावधानी रखें, लापरवाही न करें। शुभ रंग रहेगा सफेद और शुभ अंक रहेगा आठ। मकर राशि, आज का दिन अच्छा रहेगा आपके लिए। यात्रा समाप्त करके दोपहर तक आप घर वापसी कर सकते हैं। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग आपको काम में मिलेगा। नौकरी पेशा लोग अपने काम में जबरदस्त प्रदर्शन करने में कामयाब रहेंगे। आप हर बात को अपनी प्रतिष्ठा का विषय ना बनाएं, नहीं तो आत्मसम्मान की हानि हो सकती है। इनकम ठीक ठाक रहेगी, खर्चे बढ़ेंगे। किसी दोस्त के आगमन से घर में खुशी आएगी। शादीशुदा लोग अपने गृहस्थ जीवन से संतुष्ट नजर आएंगे, जबकि प्रेम जीवन बिता रहे लोग आज अपने प्रिय के लिए कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। मकर राशि वालों को आज की सलाह, आज अपने बच्चों पर नजर रखें, उनकी संगति खराब हो सकती है, इसलिए बहुत ध्यान देने की आवश्यकता होगी, वरना बच्चा आपका हाथ से निकल सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए स्लेटी और शुभ अंक रहेगा सात। कुंभ राशि, कम झूठ बोलना और भविष्य के लिए अपनी ऊर्जा को संरक्षण करना आपके लिए बहुत अच्छा है। एक कोशिश करें कि अच्छाइयों को अपने अंदर समेटें और नेगेटिविटी को अपने आप से बाहर निकालें। बहुत सारी घटनाएं आज आपको देखने के लिए मिलेंगी जिन्हें आप नियंत्रित करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें जवाब देना भी मुश्किल होगा आपके लिए। बस प्रवाह के साथ, फ्लो के साथ आज आपको चलते जाना है और चुनौतियों का सामना करते हुए आगे बढ़ना है। किसी की सामान्य रुचियों या स्वाद के साथ खोजना एक उभरते हुए रोमांच की घंटी बजा सकता है।
आपको एकाकी दिनों को, आपके जो अकेलापन है उसको दूर करने की भी आज मुझे लग रहा है कि समय उसके लिए अच्छा है। कुंभ राशि वालों को आज की सलाह, आज शेयर मार्केट में पैसा नहीं लगाएं वरना नुकसान हो सकता है, पैसा डूब भी सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए केसरी और शुभ अंक रहेगा छह। मीन राशि, आज प्रत्येक कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। ऊपरी अधिकारी आप पर प्रसन्न रहेंगे। आपके साथ कुछ ना कुछ अच्छा होगा। नौकरी और बिजनेस में अचानक बदलाव होगा। यह बदलाव आपके लिए लाभकारी रहने वाला है। कोशिश करें अगर कहीं रुका हुआ पैसा आपका है तो उसको निकालने का प्रयास करें, समय अच्छा है उसके लिए। विभिन्न सामाजिक कार्यों में आपका समय बीतेगा। परिवार और दोस्त खुशी के समय यादगार अवसरों को मनाने के लिए इकट्ठा होंगे। मीन राशि वालों को आज की सलाह, घर के किसी काम से बाहर जाना हो सकता है। पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आर्थिक मामलों में संयम से काम लेने की आपको विशेष सलाह दी जाती है आज, अन्यथा शत्रु आपका नुकसान पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए नीला और शुभ अंक रहेगा चार। ये थी बात आज के राशिफल की। मेष राशि से लेकर मीन राशि तक कैसा बीतेगा आपका आज का दिन। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलें। अगर आप ये वीडियोस फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो जरूर कर लें। हर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।